खुंप प्रेंट भखतभ आपका मेरे चैनल क्रिएटिव नारी में प्रेंड आज हम 25 कलर में कीट्रट का टेजाइन लेकल रहा हैं आज हम लोग लोग एक की बनाने के लिए हम यहां पर ब Zahlen बना लिए हुए अप इस की लिए इसके लिए 11 कि लिए चिंट्राम में रशालoire लोगा देखिए यहां सिक्स के मॉल्टिपल में डिजाइन बनेगा और टू फंदा आप एस्ट्रा लिजेगा ताकि आपका डिजाइन बहुत अच्छा से सेट कर जाएगा तो ए डिजाइन बनाने के लिए चलिए यहां सीधा साइड से है हम यहां से सुरू करेंगे तो प्रेंड डिजाइन आपको अच्छा लगागा तो आप लाइक कर दिजेगा मेरे चैनल पर पहली बारा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए कि दिखिए हम सिधा साइड से बना रहा है तो सिधा सैड से हम फर्स्ट वाले फंदा को сबढ़ने हैं दूसर् burg करेंगी इस दो फंदा को हम इस तरह से सिजा साइच से दो खंदा के हम एक खंदा बना रहे हैं यहां, दोनों खंदा के एक साथ लिए हैं, अब हम यहां इसको दो खंदा से लखिए हैं, हाँ पर हम एक खंदा निकाल ले हैं, ठीक है? उसके बाद एक खंदा हम इसके उपर से और लेंगे, फिर इसी दो खंदा को ब तो यह मेरा तीन फंदा बन गया है अब हम क्या करेंगे कि एक फंदा को हम सिलिप कर देंगे ठीक है और एक फंदा मेरा इसी स्लाइपर रहेगा तो यह फंदा मेँ दो फंदा से चार फंदा बन गिया है, ठीक है, फिर हम फंदा को आगे करेंगे, एक, दो, दो फंदा हम उल्टा बोन लेंगे, तो दिखिए यहाँ दो फंदा हम उल्टा बोने हैं, और दो फंदा से हम चार फंदा बना है, ठीक है, सॉरी, यहां पर हम दो फंदा सीजा लें, जैसे यहां पर हम दो फंदा से चार फंदा बनाए हैं, सेर्म हम यहां पर, फिर हम यहां पर दो फंदा से, देखे दो फंदा लेंगे और यहां पर दो फंदा से हम, फिर एक फंदा बनाए, दूसरा फंदा हम इसके उपर से लिए, और फिर इसी दौ फंदा में हम एक फंदा और लेंगे. ति मेरा दो फंदा से यह तीन फंदा बन गिया है. यह तीन फंदा बन गिया. अब यह देखियें, यहां पर फर्ष्ट वाले फंदा को subscribe कर रहें हैं. सकेंड वाले फंदा इस पर है. इस लाई पर सकेंड वाले फंदा से हम एक फंदा और बना लेंगे, तो मेरा फिर चार फंदा बन गिया, तो यहां चार फंदा में हम यहां आठ फंदा बना है, तो इसी देखी दो फंदा यह हुआ, चार फंदा यह है, तो इसी छे फंदा पर आगे रिपिट किजेगा, और यहां जो हम दो फंड़ा बोन दहें हैं एक दो यहां जो दो फंड़ा हम बोन दहें उल्टा ऐसी दो फंड़ा जो एस्टरा लिजेगा वह आपका last में आएगा इस पंड़ा को हम पीछे करेंगे अब यहां देखिए दो फंदा से हम चार फंदा बनाएंगे एक दो तीन चार फिर यहां दो फंदा से हम चार फंदा बनाएंगे एक दो तीन और एक चार एक लास्ट में दो फंदा है हम उल्टा बुन लेंगे इसको अब हम उल्टा साइट से बना रहे हैं उल्टा साइट से ध्यान दिएगा दिखिएगा फर्स्ट वाल फंदा को सिलिप किए यह देखिए दूसरा फंदा सीधा है इसको हम सीधा बुन लेंगे यह उल्टा साइट से ठीक है और यहां दो फंदा से हम चार फंदा बनाया है तो चार फंदा से हमको दो फंदा बनाना है तो देखिए यहां पर फर्स्ट वाला जो फंदा है यह इसको हम उल्टा साइट से सीधा बुन लेंगे, ठीक है, फिर फंदा को हम आगे करेंगे, और इस तीन फंदा को हम यहां एक फंदा बुन लेंगे, फिर फंदा को हम पीछे करेंगे, यहां चार फंदा है, तो इस चार फंदा में हम एक फंदा को सीधा बुन लेंगे, उल्टा साइट से फिर फंदा को हम आगे करेंगे और इस तीन फंदा को हम एक फंदा बुनेंगे इस तरह से बनाईएगा बहुत असान रिजाइन है फंदा पीछे करेंगे अब देखिए यहां दो फंदा को हम यहां सीधा बुनेंगे यह सीधा साइट से उल्टा है फिर फंदा को हम आगे नहीं करें, फंदा को हम पीछे रहने देंगे, क्योंकि यहाँ चार फंदा है, तो एक फंदा को हम और बुनेंगे, सीधा, फिर फंदा को हम आगे करेंगे, फिर फंदा को हम एक फंदा बुनेंगे, उल्टा, फिर फंदा को हम पीछे करेंगे, फिर यहाँ चार फंदा है, तो चार फंदा में हम एक फंदा को सीधा बुन लेंगे, फंदा को हम आगे करेंगे, इस तीन फंदा को हम एक फंदा बुन देंगे, फिर फंदा हम पीछे करेंगे, इस दो फंदा को हम सीधा बुन देंगे, यह सीधा साइट से उल्टा है, अब यहाँ देखिए, फर्स्ट वाले को सिलिप किये, यह उल्टा है, इसको हम उल्टा बुन देंगे, यह दो फंदा हम उल्टा बना लिए, फिर फंदा को हम पीछे करेंगे, यह जो डियाइन वाले फंदा है, जो तीन फंदा का एक फंदा की है, उसको सिलिप कर रहा है, फिर फंदा को हम आगे करेंगे, एक फंदा हम बीच का उल्टा बुनेंगे, सिधा साइट से, ठीके, फिर फिर पुष्ड़ा को पीछे करेंगे, एक फृसum की करेंगे, यह तृसumर फंदा के .. आगे मिन फेंट ने अफंदा द सनगे अब फ़नदा को हम पीछे करेंगे फिर इस फंदा को हम फिश्ड़ा हम सिल्च ज़्रान करेंगे ये तीन फंदा का एक फंदा है, फिर फंदा हम आगे करेंगे, और बीच का जो है एक फंदा हम उल्टा बोन लेंगे, फंदा पीछे करेंगे, ये तीन का एक वाला को हम सिलिप करेंगे, फिर फंदा हम आगे करेंगे, यहाँ पर हम तीन फंदा को उल्टा बोन लेंगे, ये तीन फंदा हम उल्टा बुन लिए हैं अब उल्टा साइट से हम सेम पैटन को रिपीट करेंगे जो उल्टा है उसको उल्टा बुनेंगे जो सिलिप किये हैं उसको सिलिप करेंगे जो सीधा है उसको हम सीधा बुनेंगे तीन फंदा में ये सीधा है सीधा बुनेंगे फंदा को हम आगे करेंगे एक फंदा को सिलिप करेंगे फिर फंदा पीछे करेंगे, एक फंदा को हम सीधा बुनेंगे, फिर फंदा हम आगे करेंगे, जो सिलिप किये हुए, उसको सिलिप कर रहे हैं, फिर फंदा को पीछे करेंगे, अब हम तीन फंदा को सीधा बुन लेंगे, तीन फंदा सिधा बुन लिए हैं, फिर फंदा को हम आगे करेंगे, एक फंदा को हम, अब हम यह एक फंदा को, यह हम एक फंदा को हम इस्तरीप किये हैं, फिर फंदा को पीछे करेंगे, बीच वाले एक फंदा हम सीधा बुन लेंगे फिर फंदा आगे करेंगे जो सिलिप किये हुँ है उसको सिलिप करेंगे फिर फंदा पीछे करेंगे दो फंदा हम सीधा बुन लेंगे यह सीधा साइड से उल्टा है देखिए हैं एक डियाइन बना हुआ है अब यहां पर देखिए सीधा साइट से फर्स्ट वाले फंदा को सिलिक किए दूसरा फंदा हम उल्टा बुनेंगे ठीक है फिर फंदा को पीछे करेंगे अब यहां देखिए मेरा चार फंदा का चार फंदा है यह तो फंदा में फिर हम दो फंदा को इस तरह से लेंगे यह ऌपुल्टा है और यह की तीन का एक वला है तो दोनु हों के हम एक सात लेंगे और जो हम हम फर्स्ट में डीजाइशन यहां बनाएं है सेम पैटन हम यहां पे बनाएंगे दो फंधास से हम तीन फंदा बनाएं फिर एक फंदा को हम छिलिप करेंगे इसंथा से हम एख बनाएंगे तो दो फंदा से मेरा चार यह हएक हम दो फंदा से चार फंदा बनाएंगे 1 2 तीन और एक चार तो यहां चार फंदा से हम आठ फंदा बना लिये हैं फिर फंदा को हम आगे करेंगे फिर बीच में मेरा यह दो फंदा उल्टा बनेगा एक कि दो फिर फंदा पीछे करेंगे, यहां दो फंदा का हम चार फंदा बनाएंगे, एक, दो, तीन, फिर हमेरा यह तिन फंदा का एक फंदा है, एक फंदा यह उल्टा वाला है, दो फंदा का हम चार फंदा बनाएंगे, इस तरह से डिजाइन बनाएगा फ्रेंट, तो यह डिजाइन बहुत सुन्दर बन कर त्यार होता है, आप इसको जेन स्वेटर में किसी कलर में बनाएगा, बहुत प्यारा लगेगा यह डिजाइन, बना कर देखिएगा, बहुत असान डिजाइन है, दो फंदा को हम उल्टा बन लगे, तो देखिए, जो डिजाइन हम यहां बनाएगा है, से पैंटर, यहां पर बनेगा, आगे देखिए हम थोड़ा सौर बनाए हुए है, इस तरह से, आपका डिजाइन बनेगा, यह बहुत प्यारा लगता है, जेन स्वेटर में बनाएगा, काडी अं बनाएगा, बहुत अच्छा लगेगा फ्रेंडर डिजाइन आपको अच्छा लगेगा तो आप लाइक कर दिजेगा मेरे चैनल पर पहली बारा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा वीडियो देखने के लिए धन्य बाद फिर मिलेंगे नए वीडियो में नए डि या इनके साथ